हेलो दोस्तों, उम्मीद है कि आप सभी लोग ठीक होंगे। तो जल्दी से स्टार्ट करते हैं। आज हम लेके आए हैं ट्रिक्स जो j&k reorganization act है। एक छोटा सा वीडियो है, ऐसे ही सारे सेक्शंस को हम छोटे छोटे वीडियोस में कवर करेंगे। तो सबसे पहला जो सेक्शन सेक्शन है वो j&k reorganization act और सेकंड सेक्शन में डेफिनेशन दी गई है, ये आप सबको पता ही होगा, तो इसके लिए कोई ट्रिक नहीं है। इसके बाद सेक्शन थर्ड में फॉर्मेशन ऑफ जे लद्दाख यूटी है, फोर्थ में फॉर्मेशन ऑफ जेके यूटी है। इसके बाद कॉमन एलजी जो होगा वो कॉमन एलजी होगा। इसके बाद सिक्स्थ सेक्शन जो है amendment of first schedule of constitution और सेवन्थ जो है saving powers of government of J and K. तो इसके लिए जो ट्रिक है वो है let J K governor amend the power, यानी कि सेक्शन थर्ड में जो formation of Ladakh, so L से है आप लद्दाख याद रख सकते हो। इसी तरह फॉर्मेशन ऑफ जे के, यहाँ पर जे के से जे के ही है। इसी के बाद एल जी के बारे में सेक्शन फाइव बोलता है, सो जी यहाँ पर गवर्नर लिखा है। इसके बाद सिक्स्थ में अमेंडमेंट है, सो यहाँ पर अमेंड आ गया। इसके बाद सेक्शन सेवन में powers of J K government, so power आ गया। तो इसका जो निमोनिक है फर्स्ट सेवन सेक्शंस, पहले दो आपको पता ही है, j&k reorganization act इसका नाम है और सेकंड इसकी डेफिनेशन है। Third, fourth, fifth, sixth, seventh, इसके लिए हमने जो निमोनिक बनाया है वो let J K governor amend the power, this is Ladakh, let L Ladakh, J K formation of J and K. इसके बाद गवर्नर, यहाँ पर एल जी आता है। फिफ्थ सेक्शन जो है अमेंड, इसके लिए अमेंडमेंट ऑफ फर्स्ट शेड्यूल जो कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया जिस फर्स्ट सेक्शन में जो अमेंडमेंट करनी पड़ी वो इसमें सेक्शन सिक्स में आता है, तो यहाँ पर अमेंड से आप इसको याद रख सकते हैं। इसके बाद पावर, जो powers of J and K government है उसका, उसके लिए बोला गया है सेक्शन सेवन्थ में, तो वो यहाँ पर लिखा गया है। सो फिर से हम देखते हैं let J K governor amend the power, यानी कि section two three four five six seven के लिए जो भी ट्रिक्स है वो हमने यहाँ पर दी है। I hope कि आपको इस वीडियो से बहुत ज़्यादा मदद मिलेगी इसको याद रखने में। Thank you.